सब इसमें आई जाते हैं तो यह प्रत्मे गनेश जी को पूछना होता है इसले गनेश जी की आरती जो है बहुत ही इंपोर्टेंट होती है वो करों और उसके बाद में आप माभगवती की आरती करों आप जया अंबे गोरी करो या आप जो भषुन दयविया में सबसे पहले बुरभया दिन चड़े गया मिर्यम्बे हो रही जे जे करमंदर विच आरती जे माँ ये भी आप कर सकते हो उसके इलावा आपको पथे एक और आरती है जो के रोटे खड़े कर देती है और वो मा के गुफा के अंदर होती है सुपे साड़े चार बचे है सुनाओ मैं एक लाइन स्की ना ही मेरा कुटुम्ब साथी पकड़ के भईया सभालो मैं ये मात मेरी हे मात मेरी चर्ण तुम्हारी गिरा बढ़ा हूं मोहती जाल में जकड़ा बढ़ा हूं अपने बाक्त को उठा के मैया चर्णों में अपनी जगा दो कैसी ये देर लगाई है धुरेगी हे मात मेरी हे मात मेरी मैं हूं दुख्य मैया संसारी छाया है गोर अंधेरा पकड़ के जोती दिखा दो रस्ता हे मात मेरी हे मात मेरी कैसी ये देर लगाई है दुरेगे हे मात मेरी हे मात मेरी ये विने एकी बारगाई खुल ले इसके तीन बारगाई है ये मां के भवान इसमें गुफा के अंदर सबसे पहले आरती होती है सुपे साड़े तीन बज़े होती है कॉल कंदोली में यही आरती में आर्ती होती है, फिर देवा माहीर स्वासराई होती है साधे चार बजे मा obtрах घुषाँ में क्योंकि पहला दर्शन अर्जन है लग गणुल कुंदोल MIDI दूसरी देवा माने भननी है लग फिर आरदकवारी चॉठी लبनी में ऑना कोटी हैBo तो यह आरती जो हम करते हैं तो हमारा पूरा तर्मन के लिए हम आते हैं यहां पर शांती पाने के लिए हम नमस्ती करने आते हैं ना गौसिप करने आते हैं हम यहां पर आते हैं शांती पाने के लिए जब हो जाते है उसके पाद इतनी मर्जी किसने क्या पहले हैं